कानपूर बैभो लच्मी मंदिर में 251 के लोग घी की अखंड जोती प्रजलित करी गई शारदी नौरात के पहले दिन भक्तों की भारी संख्या में भीड माता की दर्वार में दर्शन करने के लिए उम्री इन सबी भक्तों का मुक आकरशका केंद्र माता की 251 किलो घी की अखंड जोती रही जिसका दर्शन करने के लिए भाक्त दूर दूर से पहुँची माता वैवर रुक्षमंदर का ये थिहास है कि आज नवरात्री के पहले दिन यहाँ पर 251 किलो घी की अखंड जोती प्रजुलित करी जाती है एक कन्या का चयन किया जाता है जिसका नाम पर्टी में निकाला जाता है और उसके दौरा माता के अखंड जोती प्रजुलित कराई जाती है इस वर्ष ये जो अखंड जोती प्रजुलित होई है शिवान्या चौरसिया नाम के कन्या के द्वारा उसका पूजन करके माता के अखंड जोती प्रजुलित करी गई लगातार 9 दिन या जोती प्रजुलित रहेगी और 251 किलो घी की इस अखंड जोती में जो भी घी अर्पित करता है माता उसके भंडार को हमेशा भरा रखती है और कभी धंधाने की कमी नहीं होने देती है माता वैवलक्षमेंदर की ये भी विशेष्टा है कि नवरात्री का जो शुक्रवार आता है उसमें माता का खजाना वित्रण किया जाता है इस बार 11 अक्टूबर को शुक्रवार के दिन माता का खजाना वित्रण किया जाएगा जो भी भक्त इस खजाने को घर ले जाता है माता उसके घर में हमेशा निवास करती है और कभी भी धंदानी की कमी नहीं होती है